नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सा Chinese प्लैटर। बच्चे हो या बड़े, हम सभी को ना चाइनीज़ खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, पर वैसे ना एक एक डिशेस हम बनाते हैं, पर आजकल ट्रेंड में ना ये Chinese प्लैटर बहुत ही चल रहा है। कहीं भी आप रिसोर्ट्स पे चले जाएँ, रेस्टोरेंट्स में चले जाएँ, कैफ़े में, ये आपको प्लेटर देखने को मिलेगा। और ये बाहर तो काफ़ी आसानी से मिल जाता है, पर इसे घर पर बनाना भी बिल्कुल मुश्किल नहीं है। देख सकते हैं कितना ये बढ़िया लग रहा है। और सच्ची में इसमें मैंने जो एक एक चीज़ बनाई है वो इतनी टेस्टी बनी है ना, और इतना बढ़िया तरीके से मैंने बनाया ना। सारी देखिए दो तरह की नूडल्स है, मंचूरियन है, चिली पटेटो है, फ्राइड राइस है, पास्ता है और ये बढ़िया सा केक। जितना ये दिखने में बढ़िया है उतना ही सारी चीज़ें बनाना बहुत ही आसान है। स्टेप बाय स्टेप वीडियो में बताऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं Chinese प्लैटर बनाना। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे ये ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्ची वाली नूडल्स। तो यहाँ पर देखिए मैं आज दो तरह की नूडल्स बना रही हूँ। तो नूडल्स है ना हम एक ही साथ बॉईल कर लेंगे। तो देख सकते हैं कढ़ाई में मैंने दो से तीन ग्लास पानी गर्म करने रख दिया था। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे ये तीन पैकेट नूडल्स के। यहाँ पर देखिए मैं दो तरह की नूडल्स बना रही हूँ, एक ब्लैक पेपर वाली और एक येलो वाली। तो उसके लिए मैंने दोनों के लिए ना पहले से ही ये नूडल्स हम बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नूडल्स को तकरीबन आपको चार से पाँच मिनट तक बॉईल करना है। और देख सकते हैं ये सॉफ्ट हो गई है, कुछ इस तरह से हो गई। तो बस इसे हम छन्नी में निकाल लेंगे। और सबसे पहले आज मैं आपको ये ब्लैक पेपर वाली बता रही हूँ, यानी कि काली मिर्ची की। उसके लिए कढ़ाई में सिर्फ आधी चम्मच तेल डालना है। जैसे गर्म हो जाए बारीक कटी हुई तीन से चार लहसुन की कलियाँ, एक शिमला मिर्च, आधा कप गाजर, एक प्याज लंबा कटा हुआ और आधी चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट। इन सभी को आपको थोड़ा सा भून लेना है। उसके बाद ये बॉइल्ड नूडल्स आपको आधी इसके अंदर डाल देनी है। और इसी के साथ ना इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और आधी चम्मच विनेगर और एक चम्मच जितना ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्ची पाउडर और आधी चम्मच जितना चाइनीज़ मसाला। अब इन सभी को ना आपको मिक्स कर लेना है। और इसके अंदर जो मैंने काली मिर्ची पाउडर नमक डाला है वो अपने स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए नूडल्स के अंदर इन सभी को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स कर लिया, तैयार है ये बढ़िया सी ब्लैक पेपर वाली नूडल्स। बहुत ही सिंपल है, पर इसी के साथ ये बहुत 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 ही टेस्टी लगती है। देखा ही आपने कितनी झटपट से बन गई। चलिए बनाते हैं अब फ्राइड राइस। तो फ्राइड राइस बनाने के लिए ना सबसे पहले हम बनाएंगे इसके लिए एकदम आप परफेक्ट राइस कैसे बनाएं, क्योंकि अगर आप राइस अच्छे बनाएंगे तो आपके फ्राइड राइस भी उससे ज़्यादा अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले हम बनाएंगे ये वाइट राइस, फिर इसके बाद हम फ्राइड राइस बनाएंगे। तो ये वाइट राइस आप देख सकते हैं कितने खिले खिले हैं और जितने राइस अच्छे बने होंगे ना उतने आपके फ्राइड राइस अच्छे बनेंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा।
तीन कटोरी बासमती चावल को तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश कर ले। एक बड़े से बर्तन में दो लीटर पानी गर्म करने रख दे। जैसे पानी अच्छा गर्म हो जाए तो इसके अंदर आपको डाल देना है स्वाद के अनुसार नमक और आधी छोटी चम्मच घी। घी की जगह पर आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी से ना काफ़ी अच्छे चावल बनते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी के अंदर मैंने नमक और घी को मिक्स कर लिया है। अब ये जो वॉश करके रखे थे चावल, बस ये चावल डाल देना है, पानी नहीं डालना है। और इन चावलों को आपको खुला ही इस पानी के अंदर ना 80 प्रतिशत तक पकाना है। 80 परसेंट तक आपको इसे कुक करना है और 80 प्रतिशत तक पकने में तकरीबन सात से आठ मिनट लगेंगे। तो बीच बीच में इस तरह से मिक्स भी करते रहिएगा ताकि जो चावल है ना नीचे से चिपके ना। और ये जो चावल है ना, मैं सजेस्ट करूँगी कि आप बासमती ले। इससे बासमती चावल से क्या होता है ना कि फ्राइड राइस में काफ़ी अच्छे लगते हैं। देख सकते हैं सात से आठ मिनट हो गए, अस्सी प्रतिशत तक ये पक गए तो एक छन्नी में निकाल ले और इसे बाहर रखकर अच्छे से ठंडा कर ले। बस ऐसे ही निकाल लीजिएगा और छन्नी में निकालेगा ताकि पानी आसानी से नीचे एक बाउल में निकल जाए। देख सकते हैं ये ठंडे हो गए और देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कितने खिले खिले चावल बने। चलिए अब इससे ही हम बनाएँगे फ्राइड राइस। तो उसके लिए ना मैंने गैस को फिर से ऑन कर लिया, एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही सिर्फ आधी चम्मच जितना तेल। जैसे गर्म हो जाए बारीक कटी हुई दो से तीन लहसुन की कलियाँ डाल दे, इसे थोड़ा सा भून ले, फिर एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दे और इसे भी हल्का सा भून लेना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। उसके बाद इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक चौथाई चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे हम फिर से अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा भूनने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे ये गाजर इस तरह से लंबी कटी हुई और इसे हम फिर से थोड़ा सा भून लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, सब्जियों को क्रंची ही रखना है। अब ये जो हमने चावल पका के रखे थे ना, बस वो चावल डाल देने हैं। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसी के साथ नमक डालेंगे। चावलों को पकाते वक्त भी डाला था और सॉसेस में भी नमक होता है, इसलिए थोड़ा सा कम ऐड कीजिएगा। फिर एक चम्मच विनेगर, आधी चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच भरकर रेड चिली सॉस। अब इन सभी को आपको अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक पकाना है। ये फ्राइड राइस बहुत ही सिंपल है पर खाने में इतने टेस्टी लगते हैं ना, तो एक से दो मिनट तक मैंने पका लिया और तैयार है। लीजिए ये फ्राइड राइस बहुत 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 ही टेस्टी लगते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो चलिए फ्राइड राइस बनकर तैयार है। अब बनाते हैं ये बहुत ही सिंपल से और साथ ही साथ टेस्टी चिली पटेटो। इसे बनाना काफ़ी आसान है। तो चिली पटेटो बनाने के लिए आपको चाहिए पटेटोज़ यानी कि आलू। देख सकते हैं आप इसे बड़े भी ले सकते हैं और इस तरह से मेरी तरह मीडियम साइज़ के भी ले सकते हैं। अब है ना क्या करना है, पोटैटो पीलर से या फिर नाइफ़ की मदद से इसके ऊपर का जो छिलका है ना वो आपको निकाल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से आलू का छिलका निकाल लीजिए। इसे थोड़े से बड़े लीजिएगा या तो फिर इतने ही काफ़ी हैं। तो इसी तरह से ना हमने सारे आलू के छिलके निकाल लिए हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक कटर ले लिया है। इसकी मदद से क्या होता है ना, देखिए इस तरह से होता है, ये ब्लेड्स होती है उसके ऊपर आपको आलू को इस तरह से रखना है और प्रेस कर देना है दूसरी मदद से। इससे क्या होगा कि हर जो ये हमने ये जो चिली पटेटोज़ की ये देख सकते हैं, एक जैसी होगी तो बहुत ही अच्छा लगता है इससे। आप चाहें ना तो इसे नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं टुकड़ों को, पर ये एक जैसे टुकड़े होते हैं ना तो आसानी से फ्राई हो जाते हैं, अच्छे से पकते हैं। तो ये मार्केट में काफ़ी इजीली अवेलेबल है। मैंने इसे ऑफलाइन बाय किया था। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं, काफ़ी आसानी से मिल जाता है। इसे कहते हैं फ्रेंच फ्राइज़। इससे आप काफ़ी आसानी से फ्रेंच फ्राइज़ भी बना सकते हैं। देख सकते हैं एक जैसे ही टुकड़े होते हैं ना तो काफ़ी फ़ायदा है इससे। अब इसे हमें अच्छे से वॉश कर लेना है पानी की मदद से। उसके बाद मैंने ना तेल गरम करने रख दिया है और यहाँ पर एक साफ़ कपड़ा आपको ले लेना है, एकदम साफ़। और ये जो हमने वॉश करके रखे थे ना आलू, बस ये कपड़े पर इस तरह से रख देने हैं और इसे हमें अच्छे से पोंछ लेना है। बिल्कुल भी ये जो ये आलू है ये बिल्कुल भी गीले नहीं होने चाहिए। अच्छे से कपड़े से आपको पोंछ लेना है क्योंकि इसके ऊपर है ना कॉर्नफ्लोर की कोटिंग आएगी और अगर ये आलू गीले होंगे ना तो क्या होगा, वो कॉर्नफ्लोर अच्छे से चिपकेगा नहीं, इसलिए आलू को बिल्कुल सूखा कर लीजिए। फिर एक बड़ी सी प्लेट में निकाल लीजिए। अब इसके ऊपर हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पर आपको दो से तीन बड़े चम्मच इसके अंदर कॉर्नफ्लोर डालना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब अच्छे से देख, अगर ये एकदम ड्राई होंगे ना ये आलू के स्लाइसेस तो ये अच्छे से कॉर्नफ्लोर चिपक जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से ना मैंने इसके अंदर दो से तीन बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल किया है और इसे हमें अच्छे से आलू के हर टुकड़े पर ये लग जाना चाहिए कॉर्नफ्लोर। तो इस तरह से अपने हाथों की मदद से ही मिक्स कीजिएगा और ध्यान रखिएगा कि आलू की जो ये स्लाइसेस है, ये टुकड़े हैं, बिल्कुल भी गीले नहीं होने चाहिए। कपड़े से अच्छे से पोंछ लीजिएगा अच्छे से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसे हमें फ्राई करना है तो हमने तेल गरम करने रख दिया था और इसके लिए जो तेल है ना वो अच्छा गर्म होना चाहिए, बस इस तरह से डाल देना है और एकदम ये क्रिस्पी हो जाए, ऊपर से सुनहरा कलर आ जाए, तब तक आपको इसे फ्राई करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो चिली पटेटो है इतने बढ़िया लगते हैं ना और बहुत ही सिंपल है। जो जो इसमें इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए गए हैं वो आपको घर पे काफ़ी आसानी से मिल जाएंगे। तो बस ये जो अच्छे से आपको इसे फ्राई करना है। देखिए सुनहरा कलर भी आ गया है, क्रिस्पी भी हो गए हैं। इस तरह से हो जाए तो आपको आलू को निकाल लेना है। बस इस बाउल में इस तरह से निकाल लीजिए और देख सकते हैं ये जो हमने कटर से कट किया है ना आलू को, तो बढ़िया सी इसके जो देख सकते हैं इसकी जो स्लाइसेस एक जैसी लग रही है तो काफ़ी दिखने में भी अच्छा लगता है। तो बस जो बाकी बचे हुए आलू है उसे भी हम इस तरह से तेल में डालते जाएंगे और इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। बस आपको जो ये चिली पटेटो है ना इसमें ध्यान यही रखना है कि जब भी आप आलू को कट करते हैं, अगर आपके पास ये कटर नहीं है तो आप आलू को काटते हैं तो एक जैसे ही टुकड़ों में उसे काटें, नहीं तो क्या होगा अगर छोटे बड़े होंगे तो जैसे आप तेल में डालेंगे, अगर कोई पतला आप काट लेते हैं, कोई थोड़ा सा मोटा हो जाता है ना, तो उसको दोनों को पकने में अलग-अलग टाइम लगेगा। इसलिए इस तरह से कटर का यूज़ करेंगे ना तो अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे मैंने फ्राई कर लिए। अब एक और कढ़ाई में सिर्फ एक चम्मच तेल डाल दिया, इसके अंदर मैंने बारीक कटी तीन से चार लहसुन की कलियाँ डाल दी है।
इस तरह से प्याज कटा हुआ और एक शिमला मिर्च। प्याज को मैंने डाइस कट कर लिया है, आप लंबा भी कट कर सकते हैं, बस इसे हमें थोड़ा सा भून लेना है। देख सकते हैं इस तरह से भूनने के बाद एक चौथाई चम्मच जितना ना अदरक का पेस्ट डाल देंगे। आप अदरक लहसुन का भी डाल सकते हैं क्योंकि लहसुन इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। डबल बार भी जाएगा तो कोई बात नहीं है। अच्छे से मिक्स करने के बाद आधी चम्मच विनेगर, एक चम्मच चिली सॉस और एक चम्मच सोया सॉस, इसी के साथ ना एक चम्मच टोमेटो केचप और इन सभी सॉसेस को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच चाइनीज़ मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और आधी चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर। सॉसेस जो हमने डाली है ना उसमें भी नमक होता है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान से ऐड कीजिएगा। एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा ऑरेंज फ़ूड कलर, थोड़ा सा कलर आ जाएगा तो बढ़िया लगेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ले लिया है दो चम्मच जितना कॉर्नफ्लोर और इसके अंदर ना मैंने डाल दिया है आधा कप जितना पानी और अच्छे से मिक्स कर लेना है। कॉर्नफ्लोर के कोई लम्स नहीं होने चाहिए, कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। लम्स फ्री आपको ये कॉर्नफ्लोर की स्लरी तैयार करनी है और ये स्लरी को आपको ये कढ़ाई के अंदर डाल देना है। जैसे ही आपने कॉर्नफ्लोर की स्लरी डाली है, लगातार इसे मिक्स कर ले और तुरंत ही जो हमने ये आलू फ्राई करके रखे थे बस इसे डाल दे और अच्छे से मिक्स करते जाए। अगर आप थोड़ा सा भी रुक जाते हैं तो कॉर्नफ्लोर क्या है एक साथ जम जाएगा और वो बिगड़ सकता है आपके चिली पटेटो। तो बस तुरंत ही आपको इस तरह से मिक्स करते रहना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और ये चिली पटेटो बनकर तैयार है। अब मेन इंग्रेडिएंट आता है इसके ऊपर ये सफ़ेद तिल यानी कि सेसमी सीड, बस ये डाल दीजिए और ये आपके चिली पटेटोज़ बनकर तैयार है जो बहुत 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 ही टेस्टी लगता है। चलिए बना लेते हैं अब येलो नूडल्स। ये भी बनाना काफ़ी आसान है, काफ़ी झटपट से बन जाती है और ये सभी को पसंद आएगी। तो येलो नूडल्स बनाने के लिए जैसे कि मैंने आपको कहा कि हमने वो जो ब्लैक पेपर वाली नूडल्स बनाई थी तो उसी में से जो बचा के रखी थी बॉयल नूडल्स वही इसमें इस्तेमाल करेंगे। कढ़ाई में मैंने आधी चम्मच तेल डाल दिया, दो से तीन लहसुन कट काट कर डाल दी है कलियाँ और एक प्याज, एक शिमला मिर्च और थोड़ी सी गाजर को लंबा काट लिया और इसे थोड़ा सा भून लेंगे। अब एक चौथाई चम्मच जितनी अदरक की पेस्ट डालेंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे और ये जो बची हुई नूडल्स है बॉईल की हुई बस ये डाल देनी है। और इसी के साथ ना हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं स्वाद के अनुसार नमक और आधी चम्मच जितना हल्दी पाउडर। अब एक चम्मच जितना मैंने इसके अंदर डाल दिया है विनेगर। अब इन सबको ना हमें अच्छे से मिक्स करना है। विनेगर यानी कि सिरका, जो ये वाइट विनेगर होता है वही आपको ऐड करना है। बस अच्छे से इन सभी को आपको इस तरह से मिक्स कर लेना है। एक से दो मिनट तक इसी तरह से मिक्स करते रहे ताकि, और ये इसमें इसमें ना काफ़ी कम मसालों का इस्तेमाल किया पर ये इतनी टेस्टी लगती है ना, सच बता रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद आधी चम्मच जितना चाइनीज़ मसाला ऐड करेंगे, इससे काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है।
तो बस चाइनीज़ मसाला ऐड कर दे और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तैयार है ये बढ़िया सी येलो नूडल्स भी। आपने देखा है कितनी आसानी से बन गई। तो चलिए ये भी तैयार है, अब बना लेते हैं ड्राई मंचूरियन। ड्राई मंचूरियन बनाना घर पर बहुत ही आसान है, काफ़ी आसानी से बन जाएगा। तो ये ड्राई मंचूरियन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक इस तरह से बड़ा सा बर्तन ले लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे बारीक कटी हुई पत्ता गोभी दो कप जितनी, जितना हो सके मंचूरियन में ना सारी चीज़ें आपको बारीक काटनी है। और दो प्याज बारीक कटे हुए इस तरह से डाल देंगे। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप जितना मैदा, इसी के साथ आधा कप जितना कॉर्नफ्लोर, स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा ऑरेंज फ़ूड कलर, इससे काफ़ी बढ़िया कलर आ जाता है। और इन सभी को आपको अच्छे से सबसे पहले मिक्स कर लेना है। पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये जो पत्ता गोभी होती है उसके अंदर पानी का कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो पानी ऐड नहीं करना है। बस इसी तरह से अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लेंगे तो एक आटे की तरह हो जाएगा, ये सॉफ्ट आटे की तरह हो जाएगा। अब इसके ना हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। अब बॉल्स आपके ऊपर है, आप इसे बड़े भी बना सकते हैं, छोटे भी बना सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ के बनाए, इसके लिए मैंने तेल पहले से ही गर्म करने रख दिया था। अच्छे गर्म तेल में बस आपको ये मंचूरियन के बॉल्स डालने हैं और एकदम ये क्रिस्पी एकदम कुरकुरे हो जाए ना तब तक आपको इसे फ्राई करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगातार मैं इसे मिक्स करती जा रही हूँ और एकदम ये क्रिस्पी हो जाएँगे ना तब तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो बस इसी तरह से मिक्स करते रहे और अच्छे से क्रिस्पी हो गए, आप देख सकते हैं बॉल्स। और ये बॉल्स है ना, देख सकते हैं मैंने मीडियम साइज़ के बनाए, आप इसे बड़े भी बना सकते हैं और छोटे भी बना सकते हैं। तो बस इसी तरह से जो बाकी बचे हुए बॉल्स हैं उसे भी हम बनाकर इस तरह से गरम तेल में डालकर फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ये इतने टेस्टी लगता है ना प्लेटर, आपने देखा ही सारी चीज़ें मैंने कितनी आसानी से बनाई है। ज़्यादा मसाले भी नहीं डलते हैं। बस अगर आपको Chinese प्लेटर बनाना है तो आप सारी सॉसेस लाकर रख दें घर पर और कॉर्नफ्लोर, आप बहुत ही आसानी से सभी चीज़ें बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारी बॉल्स को फ्राई कर लिया। अब कढ़ाई में सिर्फ मैंने एक चम्मच जितना तेल रखा है, इसमें मैंने डाल दिया दो से तीन लहसुन के कलियाँ बारीक काट कर, एक लंबा कटा हुआ प्याज और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। थोड़ा सा भूनने के बाद इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ एक कप पत्ता गोभी और एक गाजर, एक कप शिमला मिर्च और इसे हम इन सबको भी हमें अच्छे से भूनना है, पर तेज़ आंच पर ही, हाई फ्लेम पर ही इन सबको आपको भून लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे आपको एक से दो मिनट तक ही भूनना है क्योंकि सब्जियाँ हमें क्रंची रखनी है। तो बस इस तरह से एक से दो मिनट तक भून लीजिए और उसके बाद अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ सबसे पहले आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच विनेगर इसी के साथ एक चम्मच भरकर रेड चिली सॉस, एक चम्मच सोया सॉस और इन सभी सॉसेस को मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर नमक है ना, सॉसेस में भी होता है, इसलिए थोड़ा सा कम ऐड कीजिएगा। अच्छे से इन सभी के अंदर मिलाने के बाद एक स्लरी बनानी होती है कॉर्नफ्लोर की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो उसके लिए मैंने ले लिया है एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप जितना पानी। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे इस तरह से ताकि कोई भी लम्स ना रहे। तो ये कॉर्नफ्लोर की स्लरी बनकर तैयार है और यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से ये कढ़ाई में ना जो भी चीज़ें हैं इसे हम एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो गई है। अब ये कॉर्नफ्लोर की स्लरी इस तरह से डाल देंगे और लगातार चलाते जाएँगे। ज़्यादा आपको रुकना नहीं है। कॉर्नफ्लोर की स्लरी डालने के बाद एक बार मिक्स कर ले और ये जो बनाए हुए बॉल्स है मंचूरियन के इस तरह से डाल देना है और इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है सभी चीज़ों के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और लीजिए तैयार ये बढ़िया सा ड्राई मंचूरियन। और ये इतना टेस्टी लगता है ना, सच बता रही हूँ, आपको मज़ा ही आ जाएगा खाकर। आपने देखा है कितनी आसानी से बन गया। चलिए अब बनाते हैं बहुत ही बढ़िया से और सिंपल से पास्ता। तो इस सिंपल से पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम पास्ता को बॉईल करेंगे। तो एक बर्तन में मैंने पानी गर्म करने रख दिया है और पानी अच्छे से गर्म हो जाए ना, उसके बाद हम इसके अंदर पास्ता ऐड करेंगे। तो ये मैंने दो कप जितने ऐड किए हैं और इसे हम बॉईल कर लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। ओवर कुक नहीं कीजिएगा, ज़्यादा नहीं पकाना है, चार से पाँच मिनट काफ़ी है। पास्ता आप कोई भी शेप के ले सकते हैं। मैंने ये कर्ल शेप के लिए आपको पेने पास्ता ले सकते हैं या शेल शेप का ले सकते हैं या बो पास्ता ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। तो यहाँ पर मैंने सिंपल से पास्ता लिए, पक गए। अब इसे एक छन्नी में निकाल लेंगे और एक कढ़ाई में आधी चम्मच तेल डाल देंगे। जैसे गर्म हो जाए दो से तीन लहसुन के कलियों को बारीक काट कर डाल दें। थोड़ी सी पत्ता गोभी, प्याज, शिमला मिर्च और गाजर, इन सभी को थोड़ा थोड़ा इस तरह से काट कर और एक चौथाई चम्मच अदरक की पेस्ट डाल दें। इन सभी को आपको तेज़ आंच पर भी भून लेना है एक से दो मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं। इन सबको आपको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस क्रंची ही रखना है। तो एक से दो मिनट काफ़ी है। फिर आधी चम्मच विनेगर, आधी छोटी चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच भरकर रेड चिली सॉस डाल दे और आधी चम्मच जितना टोमेटो केचप इसके अंदर ऐड करना है और आधी चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच चाइनीज़ मसाला और स्वाद के अनुसार नमक। तो ये जो सारी मैंने सॉसेस डाली है ना, इसके अंदर भी नमक होता है सारी चीज़ों में, तो इसलिए आप थोड़ा सा नमक ऐड कम कीजिएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा ना ऑरेंज फूड कलर डाल दिया है, इससे खाली कलर आ जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप ना डालें। ये बॉईल किए हुए पास्ता ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक पकाएंगे ताकि पास्ता के अंदर अच्छे से ये सारी चीज़ें चली जाएं। तो एक से दो मिनट तक इसी तरह से मिक्स करते रहें और इसे पकाते रहें।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑरेंज फ़ूड कलर डालने से ना काफ़ी बढ़िया कलर आ, आ, आ जाता है और ये दिखने में भी अच्छे लगते हैं, पर अगर आपके पास नहीं है ना तो बस आप ना डालें। तो एक से दो मिनट हो गए हैं और ये सिंपल से और बहुत ही टेस्टी से पास्ता बनकर रेडी है। आपने देखा ही कितनी आसानी से ये बन गया, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए अब बनाते हैं बहुत ही बढ़िया सा केक। अब केक तो आप कोई भी बना सकते हैं, मैंने ये बनाया है रोज़ कोकोनट लड्डू केक और ये इतना टेस्टी बना है। ख़ास बात ये है कि ये बिना अंडे से है और बिना अवन के हैं, तो आप इसे काफ़ी आसानी से बना सकते हैं। आप ब्राउनी भी रख सकते हैं, पर मैंने ये केक बनाया है तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ। तो सबसे पहले हम ये रोज़ कोकोनट लड्डू बना लेंगे। तो उसके लिए एक बाउल ले लीजिए, इसके अंदर आपको डालना है ये एक कप नारियल का बुरादा, एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर और यहाँ पर देखिए रेड फ़ूड जेल कलर डाल दे, रोज़ कोकोनट लड्डू है तो एक से दो ड्रॉप डाल देने हैं। और ये ताज़े गुलाब की पत्ते यानी कि गुलाब की पंखुड़ियों को आपको पानी से अच्छे से वॉश करके इसे एकदम बारीक काट लेना है, तो ये डाल देना है। इसी के साथ ना दो बड़े चम्मच इसके अंदर मैंने कंडेंस मिल्क डाल दिया है और ये घर का बनाया हुआ है इसलिए थोड़ा लिक्विड ही फॉर्म का है। आप मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मुझे ना थोड़ा सा फूड कलर कम लग रहा है तो मैंने दो ड्रॉप और डाल दिया है। और ये कंडेंस मिल्क भी हम दो चम्मच जितना और ऐड करेंगे। कंडेंस मिल्क काफ़ी मीठा होता है इसलिए मैंने इसके अंदर चीनी का यूज़ नहीं किया है। पर अगर आपके पास कंडेंस मिल्क अवेलेबल नहीं है तो आप चीनी भी डाल सकते हैं। इसके अंदर आप पिसी हुई चीनी डाल दें एक चौथाई कप जितनी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इस लड्डू की ख़ास बात यह है कि आप ये बिना गैस के ये लड्डू बन जाते हैं, ज़ीरो कुकिंग है। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। अब इसके अंदर मैं डाल रही एक चम्मच जितना रोज़ एसेंस, क्योंकि रोज़ लड्डू है तो अच्छा लगता है, खुशबू आती है अच्छी सी। पर अगर आपके पास नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लिया। अब ये मैंने थोड़ा सा नारियल का बुरादा ले लिया है। अब हम लड्डू बांधना शुरू करेंगे। आपने देखा है कितनी आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं। तो बस ये लड्डू आप इसे बड़े भी बना सकते हैं, छोटे भी मैंने मीडियम साइज़ के बनाए हैं। और ये जो नारियल का बुरादा लिया है ना, इसमें से देख सकते हैं ये लड्डू को ऊपर का जो पार्ट है इसे हम इस तरह से नारियल के बुरादा में से कोट कर लेंगे। और ये ऐसे भी खाने में काफ़ी बढ़िया लगते हैं। कोई भी जैसे कि अचानक से एक मीठा खाने का मन करे तो आप ये बना सकते हैं काफ़ी आसानी से। और अगर आपके पास जैसे कि कंडेंस मिल्क नहीं है ना तो आप उसकी जगह पर चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पिसी हुई चीनी यानी कि पाउडर शुगर चीनी ले लीजिए, उसे मिक्सर जार में पीस लीजिए तो आपकी पिसी हुई चीनी तैयार हो जाएगी। तो ये रोज़ कोकोनट लड्डू बनकर तैयार है। चलिए बना लेते हैं केक। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि आज बिना ओवन के बनाएँगे तो कढ़ाई में बनाने जा रहे हैं। तो एक सबसे पुरानी वाली कढ़ाई ले लीजिए, क्योंकि काफ़ी देर गैस पे रहेगी इसलिए सबसे पुरानी वाली कढ़ाई। इसके अंदर नमक डाल दें, एक रिंग रख दें और इसे ढककर धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए गर्म होने दें। जब तक हम बैटर बना लेंगे एक बाउल में आपको डाल देना है एक कटोरी दही और आधी कटोरी तेल। और इन दोनों को ना आपको अच्छे से मिला लेना है। तेल कोई जैसे कि सरसों का तेल हो गया, ऐसे नहीं, नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल लेना है और दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। फ्रेश घर की जमाई हुई लीजिए या फिर आप मार्केट की भी ले सकते हैं, पर फ्रेश लेनी है। दही और तेल को अच्छे से मिलाने के बाद पतली जाली वाली छन्नी रख देंगे और इस पर हम डालेंगे एक कटोरी मैदा। एक कटोरी भरकर आपको मैदा डाल देना है और इसके अंदर आधी कटोरी पिसी हुई चीनी डाल देनी है। थोड़ा सा छान लेना है। छानने के बाद इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच जितना बेकिंग सोडा, एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर। और इसे भी हम अच्छे से सारी चीज़ें जब भी आप केक बनाए ना, ड्राई इंग्रेडिएंट्स जैसे कि मैदा, पिसी हुई चीनी है, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर है, इस सबको आप छान कर ही लें। छान लिया, अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको लग, अब देखिए इस तरह से लग रहा है कि दूध डालने की ज़रूरत है, तो मैंने एक कटोरी इसके अंदर दूध डाल दिया है। दूध को मैंने उबाल कर बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया था। ऐसा वाला दूध आपको इसके अंदर इस्तेमाल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से बैटर को मिक्स कर रहे हैं और मुझे लग रहा है कि दूध और ऐड करने की ज़रूरत है। तो पहले मैंने एक कटोरी डाला था, उसके बाद ये आधी कटोरी और ऐड कर दिया है और अच्छे से हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए। बैटर ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला। इस तरह से रिबन कंसिस्टेंसी में होना चाहिए। आप बैटर के अंदर एट नंबर भी लिख के देख सकते हैं। एक से दो ड्रॉप वेनिला एसेंस के डाल देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक से दो ड्रॉप ये रेड फ़ूड जेल कलर। अब ये जो rose coconut laddu special cake है ना, तो ये केक का कलर भी हम रोज़ की तरह ही करेंगे ताकि दिखने में भी अच्छा लगे। तो बस इस तरह से आपको अच्छे से बैटर को मिक्स कर लेना है। एक से दो ड्रॉप ही ऐड कीजिएगा। पाउडर फॉर्म वाला भी आप फूड कलर यूज़ कर सकते हैं। ये जेल कलर भी, जेल कलर एक से दो ड्रॉप काफ़ी है और पाउडर फॉर्म वाला आधी चम्मच लगेगा। देख सकते हैं बैटर अच्छे से मिक्स कर लिया। अब एक स्टील का डब्बा या कोई भी केक टिन ले ले, इसके अंदर थोड़ा सा तेल लगाकर बटर पेपर इसकी साइज़ का कट करके इस तरह से रख सकते हैं। अगर बटर पेपर नहीं तो आप इसकी जगह पर मैदा भी छिड़क सकते हैं। इस तरह से टिन को तैयार कर ले। उसके बाद बनाया हुआ बैटर डाल दे और इसे टैप टैप कर ले। कढ़ाई भी देख सकते हैं दस मिनट से अच्छे से धीमी आंच पर गर्म हो रही है। तो बस इस तरह से टिन को रख देना है ढककर फिर से बिल्कुल लो फ्लेम पर, बिल्कुल धीमी आंच पर आपको इसे 30 से 35 मिनट तक बेक करना है। तो यहाँ पर लगभग मुझे 35 मिनट लगे हैं, फिर भी आप पाँच मिनट ऊपर नीचे हो सकते हैं केक को बेक होते हुए। डिपेंड करते हैं आपकी कढ़ाई के ऊपर और आपके गैस के ऊपर, तो चेक करते रहिएगा। देख सकते हैं मेरा 35 मिनट में बेक हो गया है और कोई भी टूथपिक या स्टिक डालकर देख ले, कहीं से कच्चा नहीं है, एकदम क्लियर निकल रही है टूथपिक या स्टिक। तो बस इस तरह से निकाल लीजिए और बाहर रख कर इसे ठंडा कर लेना है, गरम गरम ना निकाले। जब तक ये ठंडा हो रहा है ना, व्हिप क्रीम को व्हिप कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ये बेकर विप की क्लासिक विपिंग क्रीम ली है, आप कोई भी कंपनी की ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जो मैंने ली है वही आप ले। ये मैंने दो कप जितनी ली है और इसे हम विप करेंगे ब्लेंडर की मदद से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो विपिंग क्रीम है ना, आप इलेक्ट्रिक बीटर से भी कर सकते हैं। उससे ना ये तीन से चार मिनट में हो जाती है और इस तरह से अगर ब्लेंडर से करते हैं ना तो छः से सात मिनट लगते हैं। तो थोड़ा सा वक्त लगता है, पर कई घरों में क्या होता है कि इलेक्ट्रिक बीटर नहीं होता है। मेरे पास तो है, पर मैंने सोचा कई घरों में नहीं होता है, इसलिए आज मैं आपको ब्लेंडर से ही बताऊँगी कि आप किस तरह से करें स्टीफ पिक्स आने तक, यानी कि ब्लेंडर से चिपक जाए तब तक आपको विपिंग क्रीम को करना है। तो बस इस तरह से करते रहो। जब भी आप आपको केक बनाना है तो उससे एक घंटे पहले आप इसे फ्रिजर में से निकाल कर रख दें। नॉर्मली हम विप क्रीम को फ्रीज़र में रखते हैं, तो जब भी आपको केक बनाना हो तो उससे एक घंटे पहले ही निकाल कर रख दें। विप क्रीम तैयार है। अब यहाँ पर केक भी पूरी तरीके से ठंडा हो गया है, तो बस इस तरह से काफ़ी आसानी से ये निकल जाएगा। अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा, उसके बाद ही निकालना है। बटर पेपर निकाल लीजिए, देख सकते हैं केक कितना स्पंजी हुआ है। अब इसे हम तीन लेयर में कट करेंगे, आप चाहे तो दो में भी कर सकते हैं, चार में भी कर सकते हैं, और नाइफ़ से कट करें या फिर थ्रेड यानी कि धागे से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कितना जालीदार केक बना है। अब हम एक लेयर को रखेंगे और यहाँ पर आधी कटोरी पानी में मैंने दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डाल दी है और मिला लिया है। तो आपका शुगर सिरप तैयार हो जाएगा। तो बस शुगर सिरप आपको लेयर पर लगा लेना है। उसके बाद ना ये जो हमने विपिंग क्रीम करके रखी थी पूरी लेयर पर अच्छे से लगा लेनी है। उसके बाद ये रोज़ कोकोनट लड्डू केक है तो थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ मैंने लगा ली है। इसके ऊपर मैंने फिर से एक और लेयर रख दी है, फिर से शुगर सिरप, और ये प्रोसेस हम रिपीट करते जाएँगे। शुगर सिरप लगाने से ना केक लंबे समय तक एकदम सॉफ्ट रहता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो देख सकते हैं ये गुलाब की पंखुड़ियाँ जब आप खाएँगे ना आपको मज़ा आ जाएगा, तो ज़रूर ऐड कीजिए। और ये जो थर्ड लेयर है ना उसे रखने के बाद अब उसे पूरे केक को विपिंग क्रीम से कवर कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से पूरे केक को अच्छे से कवर कर लीजिए, कहीं से भी रहना नहीं चाहिए, साइड से भी आप देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से कवर कर लेना है। और उसके बाद कोई भी हार्ड कार्ड ले ले या इस तरह से स्क्रिपर ले ले, इससे क्या होता है ना केक में अच्छी फिनिशिंग आ जाती है, जो कट्स दिख रहे हैं ना वो नहीं दिखेंगे, अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है। अब ये जो साइड्स है ना उस पर देखिए मैं ये गुलाब की जो पंखुड़ी है ना वो इस तरह से लगा रही हूँ। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। बस इस तरह से पूरे साइड्स पर लगा लीजिए। आप डेकोरेशन कैसा भी कर सकते हैं, मैंने सिंपल सा किया है। अब एक पाइपिंग बैग में मैंने नोज़ल डाल दी थी और इसके अंदर मैंने विप क्रीम डाल दी थी और इस तरह से हम फ्लावर्स बनाएंगे। आपको डेकोरेशन जो सही लगे ना वो आप कर सकते हैं, पर मैंने सिंपल सा किया है। देखिए इस तरह से फ्लावर्स बना लेना है थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ते हुए। और ये जो हमने रोज़ कोकोनट लड्डू बनाए थे ना वो बस इस तरह से फ्लावर्स के ऊपर इस तरह से रख दीजिए, थोड़े से प्रेस कर लीजिएगा और इसके सेंटर यानी कि बीच में हम डाल देंगे ये गुलाब की पत्तियाँ एकदम बारीक काट कर। तैयार है ये बहुत ही बढ़िया सा केक। सच बता रही हूँ ये इतना टेस्टी था ना, आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा।
और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। लीजिए तैयार है ये Chinese प्लेटर। जितनी मैं इसकी तारीफ़ कर रही ना, उतनी कम है। ये सभी को पसंद आएगा। आपने देखा ही हर चीज़ इसमें बनाना बहुत ही आसान है और ख़ास करके ये केक आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सभी चीज़ें आपको खाकर ही मज़ा आ जाएगा। और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये Chinese प्लेटर की रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक खाइए, एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.